नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम एग्रीकल्चर के काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि हर एग्ज़ाम, कंपटीशन एग्ज़ाम हो चाहे एंट्रेंस एग्ज़ाम हो, सभी एग्ज़ाम की दृष्टि से इम्पोर्टेंट है। देखा होगा आप सभी ने कि काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है कि निम्न में से प्रोपिंग की क्रिया किससे संबंधित है, प्रोपिंग का अर्थ क्या होता है। तो यहाँ पे अपन इस वीडियो में बात करेंगे कि इनकी जो फसलों से संबंधित जो कर्षण क्रियाएं हैं उससे संबंधित ये क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले लिखा है कि अर्थिंग अप, जिसका अर्थ अगर हिंदी में बात करेंगे तो मिट्टी चढ़ाना होता है। यानी कि सीधी बात बात करें अपन कि अर्थिंग अप, ऐसे क्वेश्चन आ जाए कि निम्न में से अर्थिंग अप का संबंध है तो वो किससे है, आलू और गन्ना से, क्योंकि मिट्टी चढ़ाने का काम है वो आलू और गन्ना में किया जाता है। नेक्स्ट में यहाँ पे लिखा है रेटोनिंग, रेपिंग, एरोइंग और ट्रेसिंग। क्या लिखा है, ट्रेसिंग। एरोइंग है वो गन्ने के पुष्पक्रम को एरोइंग कहा, एरो कहा जाता है। तो यहाँ पे एरोइंग इसके पुष्प को के बारे में यहाँ डिस्कस किया गया है। रेटोनिंग के बारे में अगर बात की जाए तो रेटोनिंग का संबंध भी गन्ने से संबंधित है, क्योंकि यहाँ पे रेटोनिंग से एक फसल का यानी कि फसल लेने के बाद ऊपर वाले हिस्से को जलाकर दूसरी फसल ली जाती है, उसे रेटोनिंग कहा जाता है। और इससे संबंधित एक अंधी गुड़ाई भी होती है। क्या होती है, अंधी गुड़ाई होती है। अंधी गुड़ाई का मतलब क्या होता है कि देखिए जैसे जो गन्ना है, गन्ना बुआई करने के बाद यानी कि लगाने के बाद उसके ऊपर सीधी बुआई करते हैं, यानी कहने का मतलब उस पर हल चलाकर हम उसके अंदर जो खरपतवार हो रहे हैं उसकी हम ख़त्म करना, यानी कि उन खरपतवार या वीड्स को ख़त्म करना, वो अंधी गुड़ाई कहलाता है। उसके बाद में प्रोपिंग। प्रोपिंग का अर्थ सीधी सी भाषा में बात करें तो पत्तियां बांधना। तो पत्तियां बांधने का काम किस में होता है, गन्ने में होता है, और इसके साथ केले में भी पत्तियां बांधने का काम होता है। तो ये, ये क्रिया है वो गन्ने और केले से संबंधित है। नेक्स्ट में बात करेंगे कि पेगिंग। पेगिंग का अर्थ, अर्थ होता है सुइयां बनना। तो आप सभी ने देखा होगा कि मूंगफली का जो प्लांट है उस प्लांट से जैसे जैसे थोड़ी लंबी लंबी पतले पतले सुइयां टाइप में निकलती है, जो नीचे जाकर भूमि यानी कि ये ज़मीन है, ज़मीन में जाकर यहाँ नट का निर्माण करती है, तो वो जो प्रक्रिया है उसको पेगिंग कहा जाता है। इसका संबंध है वो मूंगफली से है, यानी कि किससे है, तो मूंगफली से है। नेक्स्ट में अपन बात करेंगे पडलिंग। पडलिंग आप सभी को पता होगा कि धान के अंदर पानी की ज़रूरत होती है और धान पानी के अंदर ही होता है। तो यहाँ पे पानी यानी कि पानी भरकर जो जुताई की जाती है उसे पडलिंग के बारे में बताया गया है। उसके बाद में ब्रशिंग, यानी कि ब्रशिंग क्या होती है, तो ब्रशिंग है वो भी धान से संबंधित है। इसका मतलब क्या होता है कि धान जो खड़ा धान होता है उसके अंदर हल चलाकर अधिक पौधे होते हैं, यानी कहने का मतलब है जो इनकी डिस्टेंसिंग होती है। तो कई बार क्या होता है, अपने जो पौधे पौध लगाते हैं वो ज़्यादा हो जाते हैं, तो हम इसके बीच में जैसे ये पौधे ऐसे लगे तो इसके बीच में से हल निकाल देते हैं, जिससे क्या होता है कि पौधे कम हो जाते हैं और हमें ज़्यादा उत्पादन मिलता है। उस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, ब्रशिंग कहा जाता है। उसके बाद में बात करेंगे जिनिंग। तो जिनिंग की प्रक्रिया क्या होती है, जिनिंग की प्रक्रिया होता है बीज और रेशे को अलग करने की प्रक्रिया है, वो जिनिंग कहलाती है। जैसे अपन ने जो कपास होती है, कपास के अंदर अपन रुई अलग कर लेते हैं और उसका बिनौला है वो अलग कर लेते हैं, उस प्रक्रिया को जिनिंग कहा जाता है। तो जिनिंग का संबंध किससे है, तो वो है कपास से संबंधित है। नेक्स्ट में अपन बात करेंगे कि रेटिंग। रेटिंग का अर्थ क्या होता है, रेशे प्राप्त करना। देखिए रेशा किस किस से प्राप्त होता है, हमें अलसी, सनई और जूट से प्राप्त होता है। अलसी के अंदर देखिए जो रेशा है वो उसकी फसल को गलाकर रेशे को अलग किया जा सकता है। तो रेटिंग का अर्थ यानी कि शब्द से पता चल रहा है, रे से रेटिंग और रे से रेशा प्राप्त करना, यानी कि जूट से और अलसी से होगा। नेक्स्ट में बात करेंगे कि निपिंग की क्रिया। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। निपिंग की क्रिया काफ़ी एग्जाम्स के अंदर पूछा जाता है, चाहे वो कोई भी एग्जाम हो, कंपटीशन का लो या एंट्रेंस एग्जाम लो, सभी एग्जाम्स की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। तो निपिंग की क्रिया बात करेंगे तो पैदावार को बढ़ाने के लिए, यानी कहने का मतलब है जो ये चने के पौधे हैं तो चने के पौधे को पैदावार लेने, ज़्यादा पैदावार लेने के लिए जो पौधा है वो 20 सेंटीमीटर का हो जाने पर, यानी कि 20 सेंटीमीटर का हो जाने पर या 35 दिन का पौधा हो जाने पर, ये जो निपिंग की क्रिया है वो चने में होती है, मुख्य रूप से चने का ही होता है। वैसे ये क्रियाएं अलग-अलग पौधों में भी होती है, लेकिन चने के अंदर खास तौर से होती है। ये जो है ना ऊपर वाला हिस्सा, उस हिस्से को तोड़ लिया जाता है, इसलिए तोड़ा जाता है क्योंकि ये नीचे से अधिक शाखाएं निकलती है और अधिक उपज मिलती है, ताकि क्या है ऊपर वाला टॉप पोर्शन टूट जाता है तो नीचे से शाखाएं निकलना शुरू हो जाती है। इस प्रक्रिया को क्या कहा जाता है, निपिंग की प्रक्रिया कहा जाता है। उसके मैं बाद में बात करें डी टेसलिंग और सल्किंग। तो डी टेसलिंग क्या होता है, नर पुष्प भाग को, यानी कि इसका संबंध है वो मक्का से संबंधित है। मक्का के अंदर नर भाग और मेल जो फीमेल भाग यानी मादा भाग अलग-अलग आते हैं। जो नर भाग होते हैं उस, उसको कहते हैं टेसल कहते हैं, और मादा भाग होते हैं उसको सिल्क कहते हैं। तो यानी क्या कहते हैं, सिल्क। तो यहाँ पे नर भाग को हटाने की क्रिया को डीटेसलिंग कहा जाता है और मादा भाग को हटाने की क्रिया को सिल्किंग कहा जाता है। तो इन दोनों का संबंध किससे है, तो वो मक्का से संबंधित है। उसके बाद में बात करेंगे टॉपिंग, डीसकरिंग, प्राइमिंग, क्यूरिंग। ये प्रक्रियाएं क्या होती है, ये तंबाकू के अंदर होती है। इन प्रक्रिया के माध्यम से पत जो तंबाकू होता है इसकी ऊपरी पत्तियां तोड़ना, मध्य वाली पत्तियां तोड़ना, पूरे प्लांट को तोड़ना, ये सारी प्रक्रियाएं क्या होती है, तंबाकू से संबंधित होती है। तो आज की इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, लगभग एग्जाम की दृष्टि से एक क्वेश्चन जरूर ही ज़रूर आता है। तो आज की वीडियो आप सभी को कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बनाना बताना, और आप सभी दिल्ली का पढ़ना चाहते हो तो चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना और ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेना ताकि डेली की अपडेट मिलती रहे। तो मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद, वंदे मातरम।